हलो दोस्तों वेलकम है आपका इस पसल नौलेज पी में कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे मित्रो नौरात्री का त्यवहार चल रहा है चोकि हिंदु धर्म में बहुत ही पवित्र माना जाता है वैसे हम हिंदु में अलग-अलग तरीके के अलग-अलग तीज त्यवहार प्रत उपवास हमेशा आते रहते हैं और हम लोग बड़ी आस्था के साथ भगवान की भक्ती करते रहते हैं आस्था मन में होनी बहुत ही आवस्यक है अगर हम किसी भी ब्रत को कर रहे हैं लेकिन अगर हम नौरात्री के ब्रत को कर रहे हैं तो हमें ये जानना अतेंत आवस्यक है कि हमें क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए क्या खाने से माता का आशिरवाद मिलता है और क्या करने से उन्हें बुरा लगता है, तकलीफ होती है, कस्ट पहुचता है, जिससे हमें भी कस्ट होता है तो आईए जानते हैं इस वीडियो में मित्रो अगर हम नौरात्री का ब्रत रख रहे हैं तो हमें सेव अवसे ही खाना चाहिए क्योंकि सेव में बहुत तरह के पॉस्टिक तत्त होते हैं जैसे कि आरन और विटामिन्स और मिनरल्स भी होते हैं जिसकी वजह से कभी भी हमें कोई भी परिशानी नहीं होती और कमजोरी का सामना नहीं करना पड़ता है इसलिए सेव खाना अतंत आवश्यक है और इसके साथ में बहुत सारे फल होते हैं जो कि हम खा सकते हैं जिसमें बहुत रसा हो रशेदार फलों को खाना चाहिए और जिसमें रेशे हों उन फलों को भी अपने बोजन में अवस्य ही सामिल करना चाहिए मित्रों कहते हैं कि जब भी हम नौरात्री का बरत रखें तो हमें अपने घर में सीता फल अवसे ही लाना चाहिए और खाना चाहिए कहते हैं कि माता सीता ने इसी सीता फल को खा करके और बहुत सारे कंद मूल फल खा करके लंका में अपने जीवन को व्यतित किया था तो अगर हम सीता फल खाते हैं तो हमें माताशीता का आसिर वाद मिलता है इसलिए हमें सीता फल अवस्थे ही खाना चाहिए नौरात्री के ब्रत में कई सारे जूस हैं और दही है जिसको मीठा दही भी बोलते हैं वो सब पैकेट में आते हैं पैक आते हैं तो उन चीजों को नहीं खाना चाहिए क्योंकि उसमें कई तरह के कैमिकल मिले होते हैं जो हमारे ब्रत को भी खतम करते हैं और हमारे स्वास्त के लिए भी हानी कारक होते हैं इसलिए हमें हमेशा जो फ्रस फल है उनको खाना चाहिए और फ्रस जूस पीना चाहिए आप जो पैकेट में सादा दही मिलता है उसको लेके आ सकते हैं या फिर कहीं भी जैसे दही मिलता है जो जमाया हुआ होता है उसको आप लेके आईए और उसे अपने घर में जैसा भी चाहें मीठा, नमकीन, दही, जीरे का, नमक का बहुत तरीके से दही बनता है तो आप उस तरीके से बना के अपने व्रत में खा सकते हैं तमाम तरह के अप तो रायते भी बनते हैं जैसे मखाने का, खीरे का या फिर लौकी का तो इन सब को आप बना के खा सकते हैं, यह आपके स्वास्त के लिए भी अच्छा होगा और आपके ब्रत के लिए भी अच्छा होगा जो डिब्यों में पैग दही मिलते हैं उनको नहीं खाना चाहिए आई जानते हैं कि माता की पूजा करते समय किन चीज़ों का बहुत ही ज़ादा ध्यान रखना चाहिए जब भी हम माता की चौकी सजाते हैं य techniques की लगाते हैं तो बहुत बार क्या होता है कि हम उसके नीचे पेपर विछा देते हैं लेकिन हमें पेपर नहीं विछाना चाहिए क्योंकि लकड़ी के साथ वो कई तरह के कैमिकल को मिला कर बना हुआ होता है तो इसलिए हमें कागज का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए जैसे की gift paper हुआ या फिर पेपर होता है तो वो मंदिर में कभी भी नीचे नहीं विशाना चाहिए माता की चौकी लगाते समय हमेशा लाल कपड़े को ही नीचे बिछाना चाहिए इससे माता की कृपा प्राप्त होती है और जहां पर आप चौकी लगा रहे हैं वहीं पास में ही आप अपना आसन अवस्य ही लगाएं घर का कोई भी एक सदा से जो माता के समक्ष रह सकता हो सक्षम हो स्वास्त से भी सक्षम हो उसको वहां पर वसे ही सोना चाहिए जैसे कि वो हमेशा जो अखंड जोती जलती है उसका भी ध्यान रख सके और हमेशा माता के पास रहे जब भी कोई भी मतलब परिशानी होती है ना किसी को वहाँ पर होना आवस्यक होता है घर को कभी भी अकेला नहीं छोड़ना चाहिए अगर आप घर में कलस स्थापित करते हैं तो अखर्ण जोती अवस्य ही जलनी चाहिए जो की पूरे टाइम जलनी चाहिए कभी भी बीच में उस जोती को नहीं बुझने देना चाहि ये ऐसी कोशिश अवस्य ही करनी चाहिए कभी कभी क्या होता है कि हमारी जोती बुझ जाती है तो उस चीज का हमेशा ध्यान रखना चाहिए हाँ अगर कभी गलती से बुझ ही जाती है तो आप मातस से उसके लिए माफी मांग सकते हैं क्योंकि इंसान है और हमसे ही कई बार ग और भाव पड़ता है पूज्थों जब भी हम मातारानी की पूजा करते हैं तो नारीयल का प्रियोग अवस्षि यह करते हैं नारीयल को स्रीफल भी कहते हैं जो की कलस के स्थापना के समय तो लगाया ही जाता है तो इस बात का अवसे ही ध्यान रखें कि जब भी हम मातारानी के पूजन में या किसी भी देवी देवता के पूजन में नारियल का इस्तेमाल करें तो उसमें पानी अवसे होना चाहिए और जो नारियल हो वो जटावाला होना चाहिए ये नारियल कई तरह के आते हैं जैसे कि हरा नारियल भी होता है और सूखा नारियल भी होता है तो इस बात का ध्यान रखना आवस्यक है कि नारियल जटा वाला और उसमें पानी अवस्य होना चाहिए क्योंकि मातारानी को नारियल का पानी ही चड़ाया जाता है और दोस्तों जब भी हम मातरानी की पूजा करते हैं तो उसमें लॉंग भी मातरानी को अर्पित करते हैं तो इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि जो हम लॉंग अर्पित कर रहे हैं देवी मा को उस लॉंग में फूल होना आवस्यक होता है क्योंकि बिना फूल के माता को लॉं नहीं अर्पित की जाती है और जब भी उनकी पूजा करें तो इस बात का भी ध्यान रखें कि हमें स्वैत और काले वस्तर नहीं धारण करने हैं पूजा के समय हमें स्वैत और काले वस्तर नहीं पहनने चाहिए माता को पुस्प भी स्वैत नहीं अर्पित किया जाता है ना ही माता को तुलसी आवला और दुर्वा अर्पित करनी चाहिए हाँ नौरात्री के दिनों में अगर भगवान गडेश की पूजा कर रहे हैं तो आप उन्हें दुर्वा अर्पित कर सकते हैं और अगर श्रीयरी भगवान विश्णू की पूजा करते हैं तो उसमें तुलसी पात्र डाल सकते हैं लेकिन माता की पूजा में कभी भी आवला तुलसी और दूर्वा का प्रियोग नहीं ना चाहिए कोशिश करें कि माता को गुडहल के या कमल के फूलर पित करें क्योंकि हमारे सास्त्रों में लिखा हुआ है कि माता को गुडहल अत्यंतप प्रिये है आपको हमारे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी कैसी लगी जरूर बताईएगा अगर अच्छी लगी हो तो मैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा धन्यों